हेलो, मेरा नाम pranjal और आज हम लोग बात करने वाले हैं Voltage Control method के बारे में। ये जितने भी मेथड हैं ये सारे के सारे हम लोग speed control method आजकल डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले लेक्चर में मैंने रेजिस्टेंस कंट्रोल मेथड के बारे में बताया था, ठीक है। तो हम लोगों ने जो इसका बेसिक लेक्चर था कि कैसे कंट्रोल करते हैं, तो उसमें एक हमने फॉर्मूला सीखा था कि जो हमारा मेन फॉर्मूला होता है स्पीड का, ठीक है। तो वो फॉर्मूला क्या होता है, वो फॉर्मूला सिंपल सा N equal to V T minus का I A R A divide by K phi, ठीक है। एक शंट मोटर की अगर बात करें तो ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। और अगर सीरीज़ की बात कर लेते हैं सीरीज़ में, तो सीरीज़ में फॉर्मूला क्या होता है, एन सीरीज़ कह देते हैं यहाँ पे, इसको शंट कह देते हैं, equal to V T supply voltage minus का आई ए आर ए, ठीक है, अपॉन में R A plus R series हो जाएगा इसमें, अपॉन में के फाई सीरीज़ आ जाएगा, यहाँ पे शंट आ जाएगा, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूले थे, ये मैंने इसका जो बेसिक लेक्चर था speed control का, ठीक, उसके अंदर मैंने ये फॉर्मूला आपको बताया था। तो हम लोगों ने अभी तक जो रेजिस्टेंस कंट्रोल मेथड देखा था उसके अंदर हमने ये वाला फैक्टर टच किया था, ये वाला फैक्टर, ठीक है, इसको बढ़ा के हमने speed control किया था। नाउ इससे क्या होता है, ये वाला जो मेथड यानी पुराना लेक्चर था उसके अंदर हमने जब रेजिस्टेंस बढ़ाया था तो स्पीड क्या हो गई थी, डाउन हो गई थी बिलो बेस स्पीड। नाउ ये दूसरा मेथड है, इसके अंदर हम लोग इस वीटी को टच करके देखेंगे कि इससे क्या इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। ये मेथड जो होता है, अगेन ये मेथड भी बेस स्पीड से लो के लिए यूज़ करा जाता है। कैसे काम करता है जल्दी से देख लेते हैं इस लेक्चर में क्या-क्या चीज़ सीरीज सीखने को मिलेंगी। सबसे पहले कहाँ पे मेथड यूज़ करना है, सेकंड चीज़ एक सप्लाई वोल्टेज को हम कैसे चेंज कर सकते हैं Voltage Control method में। जैसा कि नाम है Voltage Control method, तो यानी कि हम पूरे इस मेथड के अंदर जो speed control है वो वोल्टेज को चेंज करके करेंगे और बाकी सब चीज़ों को हम लोग कांस्टेंट रखेंगे, ठीक है। तो कैसे वोल्टेज, सप्लाई वोल्टेज को कैसे चेंज कर सकते हो, अगर आपके घर पे 220 आ रही है तो उसको आप कैसे चेंज कर सकते हो, ये इस मेथड में सीखने को मिलेगा, जो एक क्वेश्चन था। थर्ड कि कितने तरीके के Voltage Control method होते हैं, ये one of the most important method है, इसको याद रखना। Voltage Control method सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला मेथड है, ठीक। तो इसको हम लोग इस लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। ये बेसिक फॉर्मूले हैं, ये हम लोग पुराने लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर बात की जाए वोल्टेज की, ठीक है, तो फॉर एग्जांपल अगर आप मार्केट से एक मोटर खरीद के लाए हो और मोटर में आपने क्या करा, सप्लाई वोल्टेज दिया वी टी, सप्लाई वोल्टेज, और एक करंट दी आई टी, ठीक है। तो अब इस सप्लाई वोल्टेज की बात करी जाए, Voltage Control method क्या कहता है कि अगर आपको स्पीड चेंज करनी है तो वी टी माइनस का आई ए आर ए, आप क्या करें, इस पूरे फैक्टर को क्या करो, कांस्टेंट कर दो, यानी कि हम इसमें कोई छेड़ नहीं करेंगे, डिवाइड बाई के फाई, यानी कि हम इसमें भी कोई छेड़ नहीं करेंगे, इसको भी कांस्टेंट कर दो, ठीक है। तो अगर ये सारी की सारी चीज़ें कांस्टेंट हो जाती हैं तो एन डायरेक्ट प्रोपोर्शनल हो जाएगा वी टी के, समझ में आ रहा है, यानी कि एन जो है वो इसके सप्लाई वोल्टेज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो जैसे जैसे आप सप्लाई वोल्टेज को वी टी को डाउन करेंगे वैसे वैसे स्पीड जो होगी मोटर की वो भी डाउन होती चली जाएगी, समझ में आ रहा है। तो ये एक कॉमन सा मेथड है, बहुत ईजी सा है दिखने वाला मेथड जिसका हम लोग इस्तेमाल करेंगे। पर कॉम्प्लिकेशन की अगर बात की जाए तो वो कहाँ से शुरू होती है उसको समझ लेते हैं। सबसे पहली चीज़ है हम यूज़ कहाँ करेंगे, वेयर टू यूज़, ठीक है, वेयर। तो इसका एक आंसर है हम लोग कहाँ यूज़ करेंगे, बिलो बेस स्पीड पे कंट्रोल करने के लिए, बिलो बेस स्पीड यानी कि अगर तुम्हें मोटर की स्पीड जो है वो बेस स्पीड के नीचे ले जानी है, ठीक है। बेस स्पीड मैंने पिछले लेक्चर में बताया था, ऐसी स्पीड जिस पे आप रेटेड वोल्टेज देते हो, वी रेटेड देते हो और करंट आई रेटेड जब फ्लो कराते हो, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में जो स्पीड निकल के आती है वो होती है एन रेटेड, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं रेटेड और base speed, N base speed भी इसी को कहते हैं। तो ये जो बेस स्पीड है यानी कि रेटेड स्पीड है, जब तुम इससे नीचे की तरफ जाओगे, यानी कि फॉर एग्जाम्पल अगर तुम्हारी रेटेड स्पीड 200 आरपीएम है और तुम उसे 150, 160 या बिलो 200 चलाओगे, दो इस, इन सारे मेथड्स को, ऐसे स्पीड कंट्रोलिंग मेथड्स को हम लोग कहते हैं below base speed control method. तो Voltage Control method भी कुछ इसी तरीके का था, ठीक है। अच्छा, एक रीज़न और होता है कि हम लोग इसमें voltage control below base speed use करते हैं। देखो वोल्टेज जो होता है वो जिम्मेदार होता है इंसुलेशन के ब्रेकडाउन के लिए, इंसुलेशन ब्रेकडाउन के लिए, इंसुलेशन को ब्रेक करने के लिए, याद रखना ये चीज़। फॉर एग्जांपल अगर तुम मार्केट में खरीदने जाओगे वायर, यानी कि कंडक्टर अगर खरीदोगे तो कंडक्टर जो होगा वो परचेज होता है, यानी कंडक्टर की जो परचेजिंग है, कंडक्टर की जो परचेज जब हम लोग करते हैं वो on the basis of current purchase किया जाता है, यानी कितना करंट तुम्हें फ्लो कराना है। छोटा करंट फ्लो कराना है तो छोटा कंडक्टर लोगे, थोड़ा पतला, यानी कि हम कहेंगे एक एम्पेयर का कंडक्टर दे दो, दो एम्पेयर का कंडक्टर दे दो, ठीक है। लेकिन अगर तुम इंसुलेशन खरीदने जाओगे, इंसुलेटर खरीदने जाओगे, याद रहना इंसुलेटर खरीदने जाओगे अगर मार्केट से, तो वो हमेशा वोल्टेज के ऊपर मिलता है, यानी कि जितना ज़्यादा वोल्टेज तुम्हें जिस वोल्टेज से डील करना है उस लेवल का इंसुलेटर मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर तुम्हारे घर में एक प्लायर है, एक प्लास है, तो उससे तुम घर का 220 वोल्ट का तो तार सही कर सकते हो, लेकिन जो हाई टेंशन लाइन तुम्हारे घर के बाहर जा रही है उसको आप नहीं छू सकते। जैसे तुम छुओगे वो इंसुलेशन उसका ब्रेक हो जाएगा और तुम्हें करंट, पूरा का पूरा करंट तुम्हें लग जाएगा, यानी कि पूरा वोल्टेज तुम्हारे अक्रॉस अप्लाई होगा। और अगर तुम नंगे पैर हो या तुम्हारा इंसुलेटर बहुत वीक है तो ऐसे में पूरा करंट तुम्हारे अंदर से होते हुए अर्थ में चला जाएगा। तो इसीलिए जब भी आप देखते होगे ट्रांसमिशन लाइन भी आपने घर के बाहर देखी होंगी, तो वहाँ पे क्या होता है, इस तरीके के इंसुलेटर्स यूज़ होते हैं, ठीक है। ये इंसुलेटर्स लगे होते हैं और ये ट्रांसमिशन लाइन गई होती है, ये टॉवर होता है, ठीक है। तो बेसिकली ये जो इंसुलेटर की स्ट्रिंग है, इन सब के बारे में आप पावर सिस्टम के लेक्चर में सीखने को तुम लोगों को मिलेगा कि कैसे डिसाइड होती है। अभी ये जान सकते हो कि जो वोल्टेज जो होता है वो डिसाइड करता है कितना इंसुलेटर तुम्हें यूज़ करना है या इंसुलेशन लेवल का, ठीक है। तो काम की बात यहाँ से ये आती है कि अगर तुम वोल्टेज को, अगर आप वोल्टेज को राइज अप कर दोगे तो क्या होगा, जो तुमने voltage V equal to two twenty volt के लिए जो इंसुलेटर यूज़ करे थे, जो इंसुलेटर यूज़ करे थे वो क्या होंगे, फेल हो जाएंगे। और ऐसे में अगर इंसुलेशन फेल हो गया तो सारी की सारी वाइंडिंग क्या होगी, एक दूसरे के साथ शॉर्ट सर्किट में आ जाएगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो देखो जो आर्मेचर होता है रोटर, उसके ऊपर जो हमने ऐसे वाइंडिंग करी होती है इस तरीके से, ये वाइंडिंग जो होती है ये आपस में, यानी कि अगर बात की जाए तो वायर इस तरीके से होते हैं। तो ये जो वायर होते हैं इसके ऊपर आपने देखा होगा एक इंसुलेटर की परत लगी होती है, इंसुलेटर की, ठीक है। ये इंसुलेटर क्या करता है, इसके अंदर फ्लो होने वाले करंट को, इन दोनों को आपस में सेपरेट करके रखता है। अगर ये इंसुलेटर जो होता है ये किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है वोल्टेज के ऊपर जिससे तुम डील कर रहे हो। अगर तुमने Voltage Control method में वोल्टेज बढ़ाने की कोशिश करी रेटेड से, तो ऐसे में क्या होगा, ये जो इंसुलेटर है ये क्या होगा, फेल हो जाएगा और ये दोनों की दोनों कॉइलें क्या होंगी, आपस में शॉर्ट हो जाएंगी, ठीक। तो कॉइल करंट क्या होगा, इस तरीके से ये पाथ ना लेके सीधे ऐसे फ्लो कर जाएगा, तो इस सारी की सारी वाइंडिंग शॉर्ट होते ही वहाँ पे आग लग जाएगी या शॉर्ट होकर डैमेज हो सकती हैं। तो इसीलिए इंसुलेशन फेल ना हो, इसीलिए हम लोग Voltage Control method के साथ क्या करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वोल्टेज को रेटेड से ऊपर नहीं ले जाते हैं, यानी जितना तुमने रेटेड वोल्टेज डिसाइड करा है, जो मोटर डिज़ाइन करी है, इंसुलेशन उसमें जो तुमने रेटेड वोल्टेज के, के अकॉर्डिंग लगाया है, उसके ऊपर हम लोग कभी भी वोल्टेज को ले जाने की कोशिश नहीं करते हैं, ठीक है। इसीलिए इसे बिलो बेस स्पीड पे यूज़ किया जाता है। इतनी चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो ये चीज़ समझ, यानी कि पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया कि कहाँ यूज़ करना है, तो बिलो बेस स्पीड ही इस मेथड का इस्तेमाल करते हैं। ओके, नाउ अगर टाइप की बात कर लें तो दो तरीके के Voltage Control method होते हैं, ठीक। अब देखो टाइप कैसे डिसाइड हुआ, तो हमने कहा ठीक है, हमें करना क्या है, वी जो था उसको हमें क्या करना है, रेटेड, यानी कि वी जो रेटेड है उससे क्या करना है, लो ले जाना है। अब रेटेड वोल्टेज की बात की जाए तो ये होता है तुम्हारे सप्लाई वोल्टेज के बराबर, यानी कि अगर तुम्हारे घर में वोल्टेज आ रहा है 220 वोल्ट, तो तुम कैसे पॉसिबल है कि हम 220 से हम लोग 190 वोल्ट हासिल कर लें, क्लियर हो रहा है। तो ये जो था, ये जो रिडल है, इसको सॉल्व करना ज़रूरी है, ठीक। यानी कि अगर तुम्हारे घर में आ रही है, अ, 220 वोल्ट तो तुम कैसे उसे 190 ले जा सकते हो, या फिर अगर आप मशीन को, मोटर को चलाने के लिए डीसी बैटरी का इस्तेमाल कर रहे हो जो कि सर्टेन वोल्टेज है, वी वोल्ट दे रही है, तो अब ये तो एक कांस्टेंट वोल्ट दे रही है बैटरी, तो बैटरी से हम जो कांस्टेंट वोल्ट ले रहे हैं उसे कैसे रिड्यूस करना है, in on the basis of this there are two types of method, ठीक है। तो या इस बेसिस पे यानी कि कैसे तुम एक कांस्टेंट वोल्टेज को, एक कांस्टेंट वोल्टेज को, ठीक है, तुम कैसे इसे वेरिएबल वोल्टेज में कन्वर्ट करोगे, वेरिएबल वोल्टेज में एक कांस्टेंट जो दिखने वाला वोल्टेज है उसे कैसे एक वेरिएबल वोल्टेज में बदलोगे, ये डिस-, ये जो होता है, ये जो कन्वर्जन होता है, इसके बेसिस पे दो मेथड डिवाइड हो जाते हैं। There are two types of method possible, ठीक है। तो दो तरीके के मेथड पॉसिबल हैं एक कांस्टेंट वोल्टेज को वेरिएबल वोल्टेज में बदलने के लिए। कौन कौन से? पहला है बहुत important Ward Leonard method, Ward Leonard, Leonard method, ठीक। एक तो ये है वार्ड लियोनार्ड मेथड, ये बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, बहुत एग्जाम में आता है। और दूसरा क्या है, thyristor control, thyristor control method, clear हो रहा है, थायरिस्टर कंट्रोल मेथड, ठीक है। तो ये दो मेथड है, यानी कि कैसे आप एक कांस्टेंट डीसी वोल्टेज को एक वेरिएबल डीसी वोल्टेज में बदल सकते हो, ये ऐसा करने, ये तुम किस तरीके से कर सकते हो, on the basis of this there are two type of method, ठीक है। तो यहाँ से तो देखो याद रखना, जब भी आप किसी चीज़ का डिवीजन पढ़ते हो या उसके टाइप्स पढ़ते हो तो ये चीज़ तुम्हें पता होना ज़रूरी है कि किन बेसिस पे उन टाइप्स को डिवाइड किया गया था। मतलब ऐसा नहीं है कि केवल हमने ऐसे ही उनकी फैमिली बांट दी, तो किस बेसिस पे हम किसी चीज़ का डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं, ये चीज़ हमेशा याद रखना, बहुत काम आएगी क्वेश्चन सॉल्व करने में। ये चीज़ तुम्हें हमेशा क्लियर होनी चाहिए कि अगर आप कोई दो टाइप में डिवाइड कर रहे हो तो on the basis of what, यानी कि क्या रेफरेंस लिया गया है। तो यहाँ पे एक कांस्टेंट डीसी वोल्टेज को वेरिएबल वोल्टेज में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या ज़रूरत पड़ेगी, जो ये जो करने का जो काम है ये दो तरीके से किया जा सकता है, एक तो वार्ड लियोनार्ड मेथड है और एक है थायरिस्टर कंट्रोल मेथड। इस लेक्चर में हम लोग थायरिस्टर कंट्रोल मेथड के ऊपर चर्चा करेंगे। वार्ड लियोनार्ड मेथड क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है और काफ़ी डिटेल्ड कॉन्सेप्ट है, तो इसके लिए मैं आपके लिए एक और लेक्चर बनाऊंगा, सेपरेट लेक्चर में हम लोग इसको देखेंगे। इस लेक्चर में हम लोग थायरिस्टर कंट्रोल समझते हैं, ठीक है। तो हमारा टॉपिक है थायरिस्टर कंट्रोल मेथड, ठीक। इसके अंदर क्या होता है, तो देखो क्या हुआ, अगर फॉर एग्जाम्पल अगर डी हमारे पास दो तरीके की सप्लाई पॉसिबल है। सप्लाई अगर बात की जाए तो दो तरीके की हो सकती है, एक हो सकती है एसी आ रही हो आपके पास, जैसा कि नॉर्मल होता है एसी आ रही हो, या फिर क्या हो सकता है आपके पास डीसी आ रही हो, ठीक। ये दो सप्लाई पॉसिबल हैं, ठीक। अब एसी को लेकिन तुम इन दोनों से चलाना क्या चाहते हो, किसकी कंट्रोलिंग करना चाहते हैं हम लोग, मोटर की। मोटर कौन सी है, डीसी मोटर, ठीक है। तो देखो अगर तुम ये जो मोटर लगी है तुम्हारे घरों में वो डीसी मोटर है, अगर फॉर एग्जाम्पल अगर डीसी मोटर की तुम्हें कंट्रोलिंग करनी है तो तुम्हारे पास दो तरीके हैं, सप्लाई कौन कौन सी आ सकती है, या तो एसी आ सकती है या फिर डीसी आ सकती है, ठीक। तो सबसे पहले अगर एसी आएगी तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ करेंगे, रेक्टिफायर यूज़ करेंगे, रेक्टिफायर, ठीक है। तो रेक्टिफायर हम यूज़ करेंगे, सब लोग इसके बारे में जानते होंगे। हम रेक्टिफायर से यूज़ करके इसे डीसी दे देंगे। लेकिन अगर बात की जाए नॉर्मल डायोड की, नॉर्मल जो डायोड होते हैं, अगर तुम इससे एसी वेव पास करोगे तो ये क्या करते हैं, इस तरीके से फुल वेव रेक्टिफायर अगर होगा तो ये तुम्हें आउटपुट में डीसी दे देगा। लेकिन अगेन वोल्टेज की वैल्यू लगभग लगभग कॉन्स्टेंट रहेगी, क्योंकि देखो एक फिक्स वोल्टेज मिल रहा है, जितना तुम्हारा यहाँ पे पीक थी इसी तरीके से। तो अब इस मैटर को सॉल्व करने के लिए एक इन्वेंशन की गई जिसका नाम था थायरिस्टर, इसे हम लोग एससीआर भी कहते हैं, ठीक है। तो इस सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर कह सकते हो या फिर हम इसे कहते हैं थायरिस्टर, थायरिस्टर, ठीक है। थायरिस्टर के बारे में अगर आपको बहुत डिटेल पढ़ना है तो ये आपके पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का टॉपिक है। थर्ड ईयर में जब तुम पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ोगे तो पहला चैप्टर ही आपका थायरिस्टर होगा, ठीक है। तो थायरिस्टर जो होते हैं ये इतना भी समझ सकते हो अगर डीसी मशीन समझनी है कि ये कंट्रोल्ड रेक्टिफायर होते हैं, यानी कि ये जो तुमने इस तरीके की जो वेव फॉर्म बनाई है इसको भी हम और भी कट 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 कर सकते हैं या मॉडिफाई कर सकते हैं। हम लोग फॉर एग्जाम्पल इतनी वेव इसमें से काट सकते हैं, ठीक है, ये जैसे काट ली, ठीक। तो ये चीज़ें जो होती हैं ये सब काम करता है थायरिस्टर, यानी थायरिस्टर की मदद से तुम जो आउटपुट दे रहे थे कंट्रोल, जो डी डायोड कंट्रोल रेक्टिफायर था, जो डायोड रेक्टिफायर होते हैं नॉर्मल, वो अनकंट्रोल्ड होते हैं, यानी कि जितनी भी सप्लाई दोगे वो जस्ट उसको एसी में कन्वर्ट, एसी को डीसी में कन्वर्ट करके आगे पास कर देंगे। लेकिन थायरिस्टर की मदद से तुम जो आगे एसी को डीसी में पास करोगे उसे और फर्दर मॉडिफाई कर सकते हो। अभी तक आप एज अ सेकेंड ईयर आप इतना समझ सकते हो, जब आप थर्ड ईयर में पहुंचोगे तो इसका डिटेल कॉन्सेप्ट आपको पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया होगा। तो थायरिस्टर की मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं, फर्दर मॉडिफाई कर सकते हैं, एक एक अनकंट्रोल्ड डीसी आउटपुट को कंट्रोल्ड डीसी आउटपुट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसीलिए रेक्टिफायर की जगह थायरिस्टर हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। तो थायरिस्टर वाले हमें रेक्टिफायर यूज़ करने पड़ेंगे, यानी कि thyristor controlled rectifier, thyristor controlled वाले रेक्टिफायर मैं यूज़ करूंगा, ठीक है। एक तरीका ये है। दूसरा क्या है, डीसी यूज़ कर रहे हो तो इसके लिए आ जाते हैं तुम्हारे बक बूस्ट कन्वर्टर। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे कन्वर्टर, ठीक, कन्वर्टर क्या करते हैं, इसके अंदर क्या होता है, दो तरीके होते हैं, एक होता है बक कन्वर्टर और एक होता है बूस्ट कन्वर्टर, मेनली जो यूज़ होते हैं। तो बक कन्वर्टर क्या करता है, ये दोनों के दोनों क्या करते हैं, डीसी टू डीसी कन्वर्टर होते हैं, ठीक है। तो डीसी डीसी मतलब अगर फॉर एग्जांपल आप डील कर रहे हो 200 डीसी में, तो बक क्या करेगा, जब तुम बक कन्वर्टर से पास कराओगे तो 200 की जगह 180 डीसी मिलने लगेगी या 160, यानी कि लो कर देगा जितनी आ रही होगी। बूस्ट कन्वर्टर क्या करता है, जैसा कि नाम है, अगर इससे तुम 220 वोल्ट पास कराओगे तो ये तुम्हें आउटपुट में मोर देन यानी कि above two hundred, above 200 voltage provide करवा देगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो एक होता है buck converter, DC to DC converter और बूस्ट, ठीक। तो अगर तुम यूज कर रहे हो, यानी कि अगर आप एसी के साथ डील कर कंट्रोल करनी, एसी के साथ एसी सप्लाई है और उससे तुम Voltage Control method से अपनी मोटर को कंट्रोल करने की कोशिश करोगे, तो उस केस में तुम रेक्टिफायर यूज़ करोगे, थायरिस्टर कंट्रोल रेक्टिफायर, और इसकी मदद से तुम क्या करोगे, एसी को डीसी में कन्वर्ट करोगे प्लस डीसी के वोल्टेज को वेरी कराओगे, ठीक है। अगर बात करी जाए डीसी, डीसी टू डीसी, यानी अगर तुम डीसी सप्लाई के साथ डील कर रहे हो फिक्स डीसी, तो जब तुम उसे कन्वर्टर से पास करोगे बक से, तो वो क्या करेगा, वोल्टेज को 180 यानी कि रिड्यूस कर देगा। बूस्ट से पास करोगे तो अबव 200 ले जाएगा। ये मेथड हम यूज़ नहीं करेंगे वोल्टेज कंट्रोल में, क्योंकि वोल्टेज कंट्रोल मैंने तुम्हें बताया था कि हम लोग कभी भी वोल्टेज को अबव रेटेड नहीं ले जाते हैं, तो इसलिए बूस्ट नहीं, बक कन्वर्टर बहुत कॉमनली यूज़ होते हैं। बक कन्वर्टर जब आप पास करवाओगे तो वो क्या करेगा, कांस्टेंट डीसी वोल्टेज 200 को बिलो 200 वोल्टेज ले जाएगा और ये देगा सप्लाई मोटर में। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो ये हो गया थायरिस्टर कंट्रोल मेथड। इसमें भी थायरिस्टर यूज़ होगा ऐसा करने के लिए और इसमें भी, इसीलिए इसका नाम दिया जाता है थायरिस्टर कंट्रोल मेथड। क्लियर हो गया, ठीक है। तो थायरिस्टर का काम क्या होता है, अगर थायरिस्टर का रोल प्ले बात करी जाए, <clears throat> थायरिस्टर की अगर रोल की बात की जाए, थायरिस्टर रोल, तो ये क्या करता है, ये क्या करता है आपके जो डीसी, यानी कि इसमें हम लोग क्या करते हैं, कंट्रोल्ड आउटपुट मिलता है, कंट्रोल्ड आउटपुट, ठीक है। जबकि अगर डायोड के, डायोड की बात की जाए, डायोड का रोल की बात की जाए, तो डायोड क्या करता है, अनकंट्रोल्ड, अनकंट्रोल्ड आउटपुट देता है, ठीक है। समझ में आ गया। डायोड में कोई भी कंट्रोलिंग पॉसिबल नहीं है। थायरिस्टर में क्या होता है, थायरिस्टर में कैसे कंट्रोल करते हैं, फायरिंग एंगल को कंट्रोल करके, फायरिंग एंगल को कंट्रोल करके, ठीक। मैंने बताया था कि अगर आउटपुट तुम्हारा डी, अगर तुम डायोड की बात करोगे तो आउटपुट तुम्हें इस तरीके से मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर थायरिस्टर से आप यूज़ कर रहे हो फायरिंग एंगल कंट्रोल करके, तो आउटपुट तुम फर्दर कंट्रोल कर सकते हो किस तरीके से, तुम्हें ये आउटपुट भी मिल सकता है, ठीक। तो देखो हमने क्या करा इसके अंदर, इसके अंदर हमने इतनी वेव जो थी देर में ऑन करी, फायरिंग एंगल कंट्रोल करके ये गायब कर दी है। अगर ये गायब कर दोगे तो वापस से तुम्हें ये मिल जाएगा। समझ में आ रहा है। तो ये डायोड कंट्रोल में क्या होता है, ये फीचर नहीं होता है कि आप सर्टेन जो कंट्रोल्ड रेक्टिफायर होके जो सॉरी अनकंट्रोल्ड रेक्टिफायर होके जो तुम्हारी रिपल वाली डीसी आ रही है उसमें से भी सर्टेन पोर्शन गायब कर सको, ये फीचर डायोड में नहीं होता है। लेकिन थायरिस्टर में फायरिंग एंगल का जब आप कंट्रोल करते हो तो उसमें ये फीचर एडअप हो जाता है, जिससे तुम फर्दर मॉडिफाई कर सकते हो वोल्टेज के मैग्नीट्यूड को। समझ में आ गया। क्योंकि जब इतनी वेव फॉर्म थी पूरी पूरी, तो फॉर एग्जांपल सर्टेन वोल्टेज मिल रहा था, जब तुम सर्टेन वेव फॉर्म गायब कर दोगे तो आउटपुट तुम्हें क्या मिलेगा, कम मिलने लगेगा, ठीक है। तो ये होता है फायरिंग एंगल कंट्रोल जो थायरिस्टर में होता है, ठीक। आई होप ये समझ में आ गई होगी, ठीक है, ओके। तो इस लेक्चर के अगर बात करी जाए, इस मेथड, पूरे मेथड के अंदर हमने जो भी चीज़ सीखी है, इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है याद रखने वाली कि जो Voltage Control method होता है इसके अंदर बाकी सारे पैरामीटर कांस्टेंट रहते हैं। मैंने बताया था तुम्हें आई ए तुम कांस्टेंट रखोगे, इक्वल टू आई रेटेड ही रखोगे, ठीक है, आर ए भी फिक्स रखोगे, आर ए भी तुम कांस्टेंट रखोगे। यहाँ पे थायरिस्टर कंट्रोल मेथड की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक। तो इस तरीके से हम लोग करेंगे। ओके, नाउ अगर बात की जाए यहाँ तक कि इतनी चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग किसके, नेक्स्ट लेक्चर यानी कि इसके बाद जो मैं लेक्चर बनाऊंगा वो भी Voltage Control method का ही पार्ट होगा, लेकिन उसके अंदर हम लोग वार्ड लियोनार्ड मेथड को डिस्कस करेंगे, वार्ड लियोनार्ड मेथड को, ठीक है। और इस मेथड को हम लोग डिस्कस करेंगे इन डिटेल में, डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये गेट के लिए, किसी भी कंपटीशन एग्जाम के लिए। तो इसको समाप्त करते हैं। हमने सबसे पहले ये देखा कि शंट और सीरीज मोटर के फॉर्मूले क्या होते हैं, ये सब मैंने बता रखा था। अभी तक हमने पिछले मेथड में रेजिस्टेंस कंट्रोल में आर ए को डिस्टर्ब किया था, इसके मेथड के अंदर हम लोग वी टी को डिस्टर्ब करेंगे। कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है कि हम लोग अगर इन इसको कांस्टेंट कर दें I R A को और नीचे के फाइव कांस्टेंट कर दें तो स्पीड जो कि डायरेक्ट प्रोपोर्शनल हो जाएगी टर्मिनल वोल्टेज के, और इसीलिए हम लोग वोल्टेज से वोल्टेज को जब डाउन करेंगे तो स्पीड कम हो जाएगी। इंपॉर्टेंट चीज़ दूसरी क्या याद रखनी है, इस मेथड में हम लोग वोल्टेज को अबव रेटेड नहीं ले जाते हैं। रीज़न क्या है, क्योंकि इंसुलेशन फेलियर हो जाएगा, ठीक है। इंसुलेशन से ही डिसाइड होता है, वोल्टेज पर इंसुलेशन डिपेंड करता है, ठीक। उसके बाद मैंने टाइप्स बताए, आ, दो, उसके कितने बेसिस पे, तो भाई कैसे आप एक कांस्टेंट वोल्टेज को वेरिएबल वोल्टेज में कन्वर्ट करोगे, तो दो तरीके थे, एक तो वार्ड लियोनार्ड मेथड से, वार्ड लियोनार्ड मेथड से कर सकते हैं, और एक है थायरिस्टर कंट्रोल से। इस लेक्चर के अंदर हमने थायरिस्टर कंट्रोल को देखा। थायरिस्टर जस्ट क्या होता है, एक एडवांस वर्जन होता है डायोड का, जिसके अंदर क्योंकि डायोड जो होती थी वो अनकंट्रोल्ड रेक्टिफायर होता था। जैसे ही आप एसी को रेक्टिफाई करोगे डायोड से तो एक कांस्टेंट मिलेंगे, इस तरीके से रिपल डीसी मिलती है। लेकिन जब तुम थायरिस्टर यूज़ करते हो तो इस डीसी को भी हम लोग, ये जो रिपल वाली डीसी, इसको फर्दर मॉडिफाई कर सकते हैं, इसके सर्टेन पार्ट को हटा सकते हैं। तो ये जो एडिशनल फीचर था ये थायरिस्टर में होता है। और ये कैसे कर पाते हैं, तो इसके लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं फायरिंग एंगल का, ठीक है। थायरिस्टर के बारे में अगर आपको बहुत डिटेल जानना है तो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का टॉपिक है ये, इसके लिए आप पावर इलेक्ट्रॉनिक की बुक पढ़ सकते हो। पहला ही चैप्टर है, बहुत सिंपल सा, बहुत इंटरेस्टिंग और सिंपल टॉपिक है। मैं इसे डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि ये हमारे लेक्चर का पार्ट डिटेल में नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक। तो यहाँ पे हमने ये सीख लिया। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग वार्ड लियोनार्ड मेथड को डिस्कस करेंगे। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। ये लेक्चर तीसरा पार्ट है speed control का, और इसके बाद हम लोग वार्ड लियोनार्ड मेथड को करने के बाद then last में हम लोग फ्लक्स कंट्रोल मेथड को डिटेल में स्ट्रक्चर को डील करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।